सुक्रबुजार हो इस इस एतिहासिक बिल पर इस इस एतिहासिक बिल पर मुझे बोलने का मौका दिया सरसी बात कह सकता है इक बेटिये सरसी बात कह सकते हैं कि इस प्रकार के समाज की आप रचना चाहते हैं मैलाओ की चिंता मैलाओ का ही मैलाओ से आगे बढ़कर भाईयों ने सोचना चाहिए यही इस नेश की परंपरा है मैलाओ के बारे में सोचने का अधिकार सभी को है तो हमारे साथी सांसत निशिकान जी खड़े हुए है इसमें उनको क्या अपत्ती है उनको खड़ा होने नहीं मिला पहले इसलिए ठोड़ा जैलस हो रहे यह साइड निशिकान जी मानी अध्यक जी मानी अध्यक जी कॉंग्रेस या उसके समर्थक दल किस तरह से लोगकंत्र का गलाद होटते हैं वो मैं गुदारानूट मैं गाउं में पैदा हुआ मेरे माँ पिता जी आज भी गाउं में रहते है आज जब मैं पार्लेमेंट के लिए चल रहा था तो मेरी माँ आज एम्स देवघर में भरती है सर उसने मुझे फोन किया कि बेटा यदि पार्टी तुमको मौका देती है तो आज इस बिल के बारे में जरूर बोले और इसलिए कहा उसने कि जो महिला है सर आज यदि सारे पुरुस यहां मौझूद है उसका कारण महिला है यदि महिला नहीं होती तो पुरुस का कोई एक्जिस्टेंस नहीं होता और आज क्योंकि कॉंग्रेस की गलतफामी है गलती है सर और ये जितने अपोजिशन के लोग है वो इतने वर्सों तक इस बिल को लेकर नहीं आये हमारे मानने प्रदान मंत्री जी ने ये नैतिक साहस दिखाया हमारी पार्टी ने ये नैतिक साहस दिखाया आज हम दिल लेकर आये हैं इनके पेट में डर्द हो रहा है हम वर्सों से सुनते रहे सर कि जननी जन्म भूमिशो स्वरगाद पीगरियसी यत्र नारियस्तु पुजयंते रमंते तत्र देवता लेकिन क्या हुआ इस देश में महिलाएं स्कूल एजुकेशन के लिए परिशान थी जब तक माननी अटल व्यारी बाजपीजी की सरकार नहीं आई सर्व सिक्षा अभिय खाना बना कर जाना पड़ता था सर्व और इसको जब हमारे प्रधान मंत्री जी ने देखा तो मिड़े मिल स्कीम जब तक की सरकारी स्कूलों में लागू नहीं हुआ तब तक महिलाओं की संख्या बच्चियों की संख्या नहीं बड़ी सर्व और उसके बाद जो सबसे बढ़ेंगे, बच्या कैसे आगे बढ़ेंगे उसीका ये उदारन और उससे आगे बढ़कर अज जो कल से लेकर हो परृण से लेकर मानने प्रधान मंत्री जी लगातार बोल रहे है कि सही समय है, यही समय है और इसी समय पर आज यह एतिहासिक सेषन बुला कर मान्ने कारक्षन देने का फैसला कि सर मैं पढ़ रहा था काफी बाते कहीं मैं केवल दो तीन चीजें बताना चाहता हूं फिर अपने विशे पर आऊंगा चाहता हूं यह देश इस संभिधान से चलता है और इसका आर्टिकल एटी टू मनिश टिवारी जी यहां बैटे वे हैं कल से लगाता है और वो संभिधान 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 की बात कर रहे हैं अभी सोनिया जी ने भी बोलते वे बाते कहीं कि अभी क्यों नहीं लागू कर दिया कब से लागू कर देंगे यह देश संभिधान से चलता है मैं आर्टिकल 243D और टू आर्टिकल 243D जिसके लिए कि उन्होंने बड़ा आपने आपको गौरवानमीत महसूस किया कि हमने पंचायत में जो है महला रिजर्विशन लागू किया बड़ा अच्छा किया लेकिन ये आर्टिक्ल में 243D और 243D हमने तो नहीं दिया आप दोनों को पढ़ लीजिए 243D और T क्या पंचायत में किस तरह स रिजर्विशन होगा और मुनिस्फल कॉर्परेशन में किस तरह से रिजर्विशन होगा आपने उसके लिए कभी OBC की बात तो नहीं कि यदि इस आर्टिक्ल में यदि आपने डाला होता OBC की बात तो आप जब करिए बहुत अच्छा इतने वर्सों से आपको नहीं दिखा कभी किसी ने राज्यसभा में रिजर्वेशन की बात नहीं कि विधान परिशद में बात नहीं कि आज भी राज्यसभा में सिरूल कास और सिरूल ट्राइब को रिजर्विशन नहीं है आप कौन सी नहीं बात के बात पॉलिटिकल एंगल के लिए आते हैं आपने जब नहीं प्रधान मंत्री जी और भारतीय जन्ता पर्टी इस बिलकों लाती है तो आप चाहिए तो आपको आघनrocीसीलेट लिए विदान परसंट में रिजर्वेशन नहीं ही आप पंचायत में कहिए कि कोई कोई OBC को रिजर्वेशन नहीं होगा चाहे में कोई OBC को रिजर्वेशन नहीं होगा और आर्टिक्ल एक टू है सर जो एड़्जस्मेंट आफ इड़ सेंसस की बात कर रही है और सीट बढ़ाने की बात सब पढ़ लीजेगा इस आर्टिक्ल को इसमें कहा गया है कि 2026 तक सभी चीजों को हमने फ्रिज कर दिया है आप अनकॉंस्टिशन काम करना चाहते हैं आप उसके ऊपर जो है काते हैं कि 2024 से लागू कर दीजिए तुरत सुप्रिम कोट में जाएगा और सुप्रिम कोट में तुरत लो इस्टक डाउन हो जाएगा क्या आप चाहते हैं कि महिला को र प्रुबात करता हूं उसका अंत भी करता हूं यदि यह महिला रिजर्वेशन यहां आया है तो महिलाओं को अधिकार मिलेगा मिलकर रहेगा दुनिया की कोई ताकत इसको नहीं रोक सकती है लेकिन इनके यहां क्या दिक्कत है सर इनके यहां सबसे बड़ी दिक्कत है और अ सेंसस होगा सेंसस के बाद डिलिमिटेशन होगा और डिलिमिटेशन के बाद जो है हम उसको लागू करेंगे और यह आर्टिकल 82 का रहा है कि यह 82 का रहा है सर सर पूरे पूरे देश दुनिया में कोरोना के कारण लोग मरे मानने प्रधान मंत्री जी के कारण आज 140 करोड़ बच गए इस पारलेमेंट को चलाने में आप जैसे लोगों को क्या समस्या हुई सर लोग सभा राज्जी सभा लॉबी सभी जगा सांसक बैटकर कानूल पास क तेरे भाई मरता था तो भाई का लाज जलाने के लिए कोई नहीं जाता था पिता मरते थे तो पिता का लाज जलाने के लिए बेटा नहीं जाता था उस कोरोना से बचकर हम आये हैं दो साल के बाद आपका तो आपने क्यों नहीं कराया आपने क्यों नहीं कराया कितने लोग ग्रीमंत्री जी 140 क्रोड लोगों को बचा के लाए हैं और सेंसस जो संबेधानिक चीज है उसको जब हम लागू करेंगे यह लागू होगा आज आप कहा रहें क्यों नहीं लागू किये देश में फिर से यह गलत तरह का माहौल पैदा करने की कोशिश करने सर दोहजार बीस औ लागू हो सकता था कैसे सेंसस हो सकता था और मानि ग्रीमंत्री जी बैटे हैं हमेशा कहते हैं कि मैं कोई गैर संबेधानिक काम नहीं करूंगा कोई असंबेधानिक काम नहीं करूंगा यदि सेंसस होना है तो उसका भी डेग घोसित होगा सेंसस होगा डिलिमिटेशन होगा और महिलाओं को रिजर्वेशन में लगाई यही तो इस बिल में 334 से जिसके बारे में कि मानुन मंत्री जी कह रहते हैं सर लेकिन क्या समस्या है कि ये अपने जो 26 पार्टियों का एक जो घमंडिया गटबंदन मनाया है सर इंडी एलाइंस इंडी एलाइंस उसके सारे नेताओं का मैं भासन पढ़ रहा था आज सोनिया जी जब बोल रही थी तो मुझे लग रहा था कि वो राजनीती से उपर उठकर बोलेंगे तो कि वो अपोजिशन की आवास थी मैं उद्धा सम्मान करता हूं सर इस महिला रिजर की गीता मुखर जी थी और भारतिय जनता पार्टी की सुस्मा स्वराज थी ये दोनों यदी नहीं रहती तो आज ये दिन भी देखने को नहीं मिलता 33% यदी रिजरबेशन लोकसभा और बिधान सभा में यदी लागू होने वाला है और मानिये प्रधान मंत्री जी लेकर कर आए हैं इन दो महिलाओं का लेकिन सोनिया जी ने अपने पूरे भासन में ना गीता मुखर जी का जिक्र किया ना सुस्मा स्वराज का जिक्र किया ये किस तरह की राजनीती है अपना क्रेडिक लेना जाती है कि हमारा बिल है ये बिल आपका नहीं है आप जो बिल लेकर है वह गलत बिल है और यदि इसके लिए किसी ने अंदोलन किया तो गीता मुखर जी है वह सुस्मा स्वराज है आपने ये नहीं बोलकर इस महिला बिल में भी राजनीती करने की कोशिश की और आज का पूरा क्रेडिक जो जीता वह सिकंदर जो गोल मारता है या बंगाल के लोग बैटे हुए हैं जो गोल मारता है उसी के नाम से गोल माना जाता है माने प्रदान मंत्री जी गोल मारने को तयार है ये भारती जंटा पार्टी का बिल है और ये मानी प्रदान मंत्री जी का बिल है आपको ये मानना पड़ेगा दूसरा सवाल है दूसरा सवाल है कि इ इसी सदन के सदस थे, राजिसवा के सदस थे, इनके पार्टी के बड़े नेता थे, अपोजिशन के, वो कहते हैं कि परकटी महिलाएं आ जाएंगे, क्या महिलाओं के लिए इस तरह की बाते हो नीची है। दूसरी बात, दूसरी बात, जो है, ये दूसरे नेता जो है, 2011 में, मैं, मैं अध्यक जी, मैं अध्यक जी, आपको दो कहानी बताना चाहता हूँ, और ये वर्सों से मेरे मन में था, इस पार्लेमेंट में दो बात, संजोग से मैं 2009 में सांसाथ बन कर आया, अनुराग ठाकुर जी से लेकर राजनाजी सवों के साथ काम करने का मौका मिला सर्व, 2011 और 2013 में, दो भेंतर घटना हुई इसी वेल में, 2011 में, जब 2010 में ये बिल पास हो गया राजसभा में, और जब यहां 2011 में, जिसकों कि ये लागू नहीं करना चाहते थे, बिल लेकर आए, और जब बिल इदोर से इंट्रोड्यूस हो रहा था, तो इनी के सहयों की दल, कि सानसदों को इसी कांग्रेस ने इसी वेल में पीता सब्स, दो बिल था, एक महिला रеждर्वेशन का 2011 में, और 2013 में, प्रमोशन इन रिजर्वेशन, और प्रमोशन इन रिजर्वेशन में, मैं जब बात करूंगा, तो ये पूरे के पूरे बेंच खड़े हो जाएंगे सर, यही वी नरायन स्वामी बिल को पेश कर रहे थे, समाजबादी पार्टी के यस्वीर सिंग, सिरूल कास थे सर, यही यस्वीर सिंग यहाँ पार्लेमेंट में उस तरब से गये, वी नरायन स्वामी का हुनोंने बिल खीच लिया. इस पार्लेमेंट में, इसी लोग सभा में सर, सबसे पहले बेल में, यदि उसका कॉलर पकड़ने के लिए कोई आया, यही मैडम स्वीमती सोनिया गादी जिस्थे से. और नीरत सेकर वहाँ खड़े थे, मुलायम सिंह यादब बाहर थे, और मैं वहाँ से कूट कर टेबल पर आया, और मैंने कहा कि आप यहाँ की तानासा नहीं है, आप यहाँ की रानी नहीं है, इस बेल में आप मारपिट नहीं कर सकती हैं, और इनके जो तने लेपिडेट से बिलास मुतेबार से लेकर सबनुद को पिटा, यह दो रोग घटनाएं जो है, चाहे महला रिजर्वेशन का हो, चाहे यह प्रोमोशन रिजर्वेशन का हो, यह पारलिमेंट है सर, सब को सत्य बोलना चाहिए, और मुलायम सिंह यादब ने कहा, यदि बीजेपी नहीं होती तो आज के डेट में हमारे सांसद नहीं बसते, आपने तो सांसदों के हद्या करने की गोशिश की, और उसी दल के साथ, उसी 26 दल के साथ, यह आए हैं जिनका की मांग सिकता ही नहीं है, कि महला को रिजर्वेशन मिले, चाहे वो रास्टे जनता दल है, चाहे वो उनके विरोध में जाकर, इस संविधान के विरोध में जाकर और उसके सारे उधारने के 96 से लेके आस तक क्यों नहीं लागू हुआ, उसी के कारण यह कभी OBC रिजर्वेशन की बात करते हैं, कोटा विदिन कोटा की बात करते हैं, राज्यसभा में जो है उसको अधिकार द जलता है, हम एक गरीब परिवार के बेटे होकर इस पार्लिमेंट में आये हैं से, जैसे मैंने बात कहीं कि मेरे माँ पिता जी, मेरे माँ पिता जी, आज भी गाउं में रहते हैं, यदि बाबा सहाब अंबेदकर का या संविधान नहीं होता, भारती जन्ता पार्टी में हो परियास किये, वो महिलाओं के खिलाफ है, यदि 498 आपने पास किया, जिसका आप क्रिडिट लेना चाहते हैं, तो उसमें से है, पूरुस से ज़्यादा महिलाएं ही जेल में बंद हैं, डौरी के केस में जिस तरह से आपने बनाया, आज यदि आपने किये कानून ऐसे पास यह जो यतिहासिक पल है, और स्मिकर सहाब आपके जीवन का जो यतिहासिक पल है कि उस खूर सी पर आप महीराजबान है, जिस पल में यह इतिहास बन रहा है, वह केवल मांगे, मोदी जी की देना है, भार्तीजनता पार्टी पोटेना है, हम संब्धान संबत काम करते हैं, और मेरा सब उसे आग रहा होगा कि दल पार्टी से उपर उठकर जो यह संभीधान आटिकेल एटी टू फोर टू फोर्टी ट्री और टू फोर्टी टी जिन आधार पर यह संभीधान चलता है उसके आधार पर इस नहीं पर श्रीमती कनी मोजी जी